हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोतास निमी और आप सभी का सवागत है हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो कल मैंने एक वीडियो डाली थी जिसके अंदर मैंने आप सभी से राय जानने की कोशिस की थी कि हमारा जो आने वाला कोर्स है वो किस तरीके का होना चाहिए किस तरह का कंटेंट होना चाहिए और एक दिन के अंदर कितनी वीडियो आनी चाहिए और जो कोर्स है हमारा वो बिल्कुल फरी में होना चाहिए या paid होना चाहिए, क्या होना चाहिए, ये सभी राए मैंने आप से जानने की कोशिस की थी, तो बहुत से दोस्तों ने हमें reply दिया, अच्छा बहुत अच्छा suggestion दिया, तो उन सभी को मैं बहुत बहुत thank you कहना चाहता हूं, और दिल से अभार व्यक्त करता हूं, और मैं उमीद करता हूं कि वो दोस्त हमें आगे वी ऐसे suggestion देते रहेंगे, तो आप सभी का तहे दिल से सुक्रिया, और अब दोस्तों बात आती है कि हमारे उन जो comments है, आप लोगों की suggestions है, उन से क्या निकल के आया है, तो यह हमें देखना जरूरी है, देखिए सबसे पहला जो बात निकल के हैं, सबसे पहली जो बात आई है, वो यह आई है कि एक दिन के अंदर कम से कम दो वीडियो होनी चाहिए, तो यह सुझाव आप लोगों का बहुत अच्छा लगा मुझे, और इसके अंदर हम यही कोशिश करें कि एक दिन के अंदर आपको दो वीडियो दी जाएगी, और उसके अंदर हम थोड़ा टाइमिंग अभी फिक्स नहीं किया है, हम टाइमिंग देखेंगे, दूसरे जो हमारे दोस्त है, जो यूटूब जो यूजी सी नेट से रिलेटिड वीडियो बना रहे है, उनका टाइमिंग भी देखेंगे, कहीं ऐसा ना हो कि एक टाइमिंग पर च्यार यूटूब चैनल लाइव आ रहे है, तो जो यूजर है, वो बिचारा कन्फ्यूज हो जाएगा, कि किसे देखें और किसे छोड़े, तो ये थोड़ा हम चीजे देखेंगे, और दूसरा क्या है, कि उसके अंदर ये हमने डिसाइड किया, कि सुभए का टैमिंग जो होगा, अभी हमने डिसाइड नहीं किया, सुभए के टैमिंग में हम आपको ठेոरी करवाएंगे, टोपिक की ठेhanolी करवाएंगे, और स्याम को जो टैमिंग होगा, उसके अंदर हम मोग टेस्ट करवाएंगे, सुभए जो पढ़ाय है, है उसका हम मोग टेस्ट करवाएंगे तो सबसे जो इंपोर्टेंट चीज है यह है कि हम दो वीडियो डालेंगे और अगली जो चीज आती है दोस्तों जो एक बहुत महत्वपूर्ण थी वह यह थी कि हमारा जो कोर्स है वह क्या होना चाहिए पेड कोर्स होना चाहिए या बि चीज कही नहीं हमें लगी और आप लोगों ने वी बहुत अच्छे सजेशन दिये तो उन सजेशन में से काफी लोगों ने कहा कि जो कोर्स है बिलकुल फरी में होना चाहिए काफी ने का 200 रुपे 300 रुपे 500 किसी ने 1000 रुपे भी कहा 15 रुपे भी कहा तो सभी के अपने अ और लोगों से राय ही है अगहर गलत हो तो आप बता देना कोई बीचे अगर अगर मेरी गलत लगे तो आप में कवेंट वक्स के जरिए बता सकते हैं हमने सोचे कि को फीज है वो 500 रुपे होनी चाहिये दिसम्बर तक की को फीज फीज 500 रुपे होनी चाहिए और देखी मेर नोर्मल इनसान करी सकता है कि 500 रुपे वो अफोर्ड कर सके तो ये तो मेरे लिए मुझे नहीं लगता कि एक बहुत बड़ी रकम है और इससे क्या है कि ये दोस्तों की वो कहते रहा कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है आपके छोटे-छोटे सहीयोग से क्या है कि हम अपन लेकि हमारा काम अच्छे से चला सकते हैं यूटूब चैनल चला सकते हैं हमारी वेबस IoT वगरा है आप लोगों को जो content देखे as a वा अज्रु interdisciplinary कर सकते है तो दोस्तों ये चीज होना थोड़ा ज़रूरी है तो हम लोगोंने decide कि आइंकि 500 रुपए होनी चाहिए इसकी कोर्स की फीस तो अभी भी आप हमें रायत देना जरूर देना कि 500 रुपे जो कोर्स की फीस है वो सही है या क्या है दिसंबर तक के कोर्स की और इसके अंदर देखी एक चीज और मैं आप सभी को क्लियर कर देना चाहता हूं कि अब कई दोस्त ऐसे सोच रहे हैं कि अगर हम 500 रुपे नहीं देंगे तो हम क्या बिलकुल भी study नहीं कर पाएंगे नहीं दोस्तो ऐसा नहीं है हमने उन लोगों के लिए भी सोच है जो बिलकुल 500 रुपे भी नहीं दे सकते या कुछ प्रोब्लम है उनको तो उनके लिए हमने ये सोच है कि हम वीडियो डाले ठीक है उनकी भी वीडियो डालेंगे फिरी में भी नोट्स दीए जाएंगे और पेड में भी नोट्स दीए जाएंगे लेकिन पेड जो कोरस लोगे उसके आपको काफी त्रकी advantage मिलेगी जैसे कि एक advantage मैं बताऊं कि जो लोग paid course लेंगे हमारा वो हमसे directly call कर सकते हैं उनको जो भी problem आई वो हमसे पूछ सकते हैं और उसके बाद में उनको जो notes है directly whatsapp के अंदर दिये जाएंगे और जो free में किसी को notes लेने तो वो हमारी website पे जाएगा वहाँ पे अलग-अलग notes आपको देखने पड़ेंगे अलग-अलग section में जाना पड़ेगा और फिर ads वगराएगी काफी ad आई यानि कि वो थोड़ा सा irritative हो सकता है आप सभी के लिए तो थोड़ी सी मुसीबत हो सकती है उसके अंदर अगर आप फ्री में notes लोगे तो अगर paid notes लेते हो तो आपको बिलकुल यानि कि कोई भी ad वगरा नहीं देखने किसी website पर नहीं जाना बिलकुल आपके personal whatsapp पे और group के अंदर आपको notes है video वो provide करवा दी जाएगी और इसके अलावा जैसे live classes होगी और आपको जैसे separate topic wise PDF दी जाएगी जैसे old paper की old paper की हम 2014 से लेके और 2019 तक बना रहे हैं अभी जो exam हुआ था ये और December 2018 का exam हुआ था इन सभी के old paper वो हम आपको इसमें देंगे और बिलकुल topic wise अलग अलग होँगे जैसे कि teaching के अंदर 2019 में जो 5 दिन exam हुआ था 10 shift में exam हुआ था इन में teaching के कितने question आए वो अलग कर रखे हैं और computer के जो है वो अलग है research के लग है इस तरीके से 10 जो unit है हमारी 10 के 10 जो topic है वो हमने अलग कर रखें दिसंबर के भी है और यह जून के विए 2019 के और इसी तरीके से हमने उनके mock test भी बना रखे हैं और तो वो जो theoretical notes भी हमने बना रखे हैं तो यह सारी चीजे आपको paid course के अंदर मिल जाएगी बिल्कुल यानि की असान तरीके से मिल जाएगी और अगर आप free में करोगे तो उसमें आपको थोड़ी problem आ सकती है तो यह थोड़ा advantage रहेगा paid course का और अब बात आती है कि हम paid course कब launch करने वाले हैं देखे पेड पेड पोर्स हम जल्द ही launch करने वाले हैं और हम एक तारिक को एक अगस्त को आप सभी को publicly बता देंगे कि हमारा schedule क्या रहेगा और पहली class कब से शुरू होने वाली है एक तारिक को आपको पूरा पूरा schedule दे दिया जाएगा उसके अंदर और सारी चीज बता दी जाएगी कि पहले कौन सा topic फिर कौन सा topic और क्या होगा किस तरीके से होगा वो सारी चीज आपको बता दी जाएगी और एक चीज और मैंने आप सभी को कही थी कि एक number वी launch करने वाले हैं हम आप सभी के लिए जिस पे आप हमसे direct बात कर सकते हैं तो वो number वी आपको एक अगस्त तक उमीद है कि एक अगस्त तक आपको मिल जाएगा तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही और अगर आपका अभी भी कोई suggestion है अमारी बात कोई अगर अच्छी लगी या भूली लगी या कोई और सजेशन देना जाते तो आप हमें दे सकते हैं comment works के जरिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिजे और घंटी का बटन जरूर दवाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को साने से देख सके हैं थैंक्यू दोस्तो